बारा प्रयागराज वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक सर्वश्रेष्ठ त्रिपाठी के निर्देश पर पुलिस अधीक्षक यमुनापार सौरभ दीक्षित के मार्गदर्शन में यमुनापार में हो रही घटनाएं व अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए चलाए जा रहे अभियान के तहत बारा थाना प्रभारी टीकाराम वर्मा ने बड़ी कार्रवाई 24 घंटे के अंदर घटना का हुआ खुलासा। आपको बता दें कि कल दोपहर तकरीबन तीन बजे बारा थाना क्षेत्र एक गांव के नहर में एक युवती की लाश तैरती दिखाई दी। तभी ग्रामीणों ने स्थानीय पुलिस को सूचना दी। मौके पर बारा पुलिस पहुंचकर शव को नहर से निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पीड़ित परिवार की तहरीर के आधार पर बारा थाना प्रभारी टीकाराम वर्मा ने 302 201 के तहत मुकदमा पंजीकृत करके घटना का खुलासा करने के लिए कई टीम गठित की। बारा थाना प्रभारी अपनी टीम के साथ गांव में पहुंचकर शक के आधार पर एक व्यक्ति अजय कुमार उर्फ बच्चा को हिरासत में लेकर थाने आए और कड़ाई से पूछताछ किए। पता चला आरोपी ने बताया हमारा मृतक लड़की सरिता के साथ 2018 से प्रेम प्रसंग चल रहा था, जिसको लेकर आपस में अक्सर विवाद हो रहा था। अभी हाल ही में दो महीने पहले हमने शादी करने की तय हुई थी। हमारी प्रेमिका द्वारा लगातार दबाव बनाया जा रहा था, हमारे साथ शादी करो नहीं तो हम थाने में जाकर मुकदमा लिखा देंगे। आहत में आकर मैं सरिता को मिलने के लिए जंगल में बुलाया और उसका गला घोटकर प्लास्टिक की बोरी में लाश को बांधकर नहर में बहा दिया। मीडिया को जानकारी देते हुए बारा थाना प्रभारी टीकाराम वर्मा ने बताया, घटना को अंजाम देने वाले मास्टरमाइंड आरोपी अजय कुमार उर्फ बच्चा पुत्र ओम नारायण निवासी ग्राम बैजला थाना बारा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। घटना का 24 घंटे के अंदर हुआ खुलासा। उन्होंने कहा कि थाना क्षेत्र में वंचित अपराधियों पर शिकंजा कसने के लिए दिन रात गश्त की जा रही है। छोटी बड़ी हर घटना को संज्ञान में लेकर अपराधियों पर कठोर कार्रवाई की जाएगी ताकि क्षेत्र में कानून व्यवस्था मजबूत बनी रहे। प्रयागराज से अजय पांडे की रिपोर्ट, prime 18news।